एक और सियासत की बानगी है तो दूसरी और बयानों का होहला सियासत की विसात बिच्चुकी है और नेता उसमें अपनी मेहनत को जोंकने को तयार है कोई भी अपने को कम नहीं आकना चाहता है ऐसे में समाधवादी पाड़ी के मुकिया मुलाईम सिंग यादभ ने ब्यजयपी के कैमपेन कमेटी प्रमो और गुजरात के मुखे मंतरी नरेंडर मोधी को यूपी से चुनाओ लड़ने की चुनाओती दे दी है मुलायम ने मोधी पर सीधे निशाना साते वे कहा कि ये गुजरात नहीं यूपी है नरेदर मोधी अपने लोगों के जरीए यहां से चुनाओ लड़ने का हल्ला मचाने में लगे हैं वह एक बाल लोग सभा में यहां से मैदान में उतर करतो देखे जीत का नशा दूर हो जाएगा यहां की जनता उन्हें हमेशा के लिए सबक सिखा देगी मुलायम सीयादम ने मोधी फैक्टर की हवा निकालती हुए कहा कि उत्तर प्रदेश लग मिजाज का है यहां हवाई बातों के नेता नरेदर मोधी का कोई फैक्टर काम नहीं करेगा मुलायम सीयादम मोधी को ये खरी-खरी सुना रहे थी रामपुर कस्वे में वह यहां अपनी पार्टी के मुस्लिम चहरे आजम खां की मा के इंतकाल के मौके पर पहुचे थी उन्हें पता था कि यहां कांग्रेस नहीं बीजेपी को निपटाना है इसलिए मोधी के मुद्दे पर अभी तक मुखर नहीं हुए मुलायम खुलकर बोले उनका बोलना इसलिए भी खास हो गया क्योंकि कॉंग्रेस समेत और कईदल आरूप लगाने में लगे हैं कि वोटों के ध्रुभी करण के लिए मुलायम और बीजेपी एक हो गये हैं अब मुलायम सक्त हुए हैं तो बीजेपी भी बलटबार करेगी आकिर सियासत में जवानी जंके भी अपने मायने होते हैं लेकिन इन मायनों में राजनीतिक सिद्दांत कितने काम आते हैं ये देखना वाकई दिल्चस्प होगा सुदर्शन न्यूज के लिए संजेत तिवारी की रिपोर्ट